हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Star Study Centre में। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे, आप सभी की तैयारी बेहतर चल रही होगी। UP polytechnic प्रवेश परीक्षा 2023 के तैयारी के क्रम में आज हम सभी देखने वाले हैं भैया रसायन विज्ञान के पाठ्यपुस्तक में संकलित अध्याय जिसका की नाम है हेलो एल्केन्स तथा हेलो एरीन्स पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न। तो बने रहिएगा भैया क्लास में एंड तक। चलिए इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर, टाइफाइड के इलाज में किस प्रतिजैविक का उपयोग किया जाता है? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है स्पोरोलेनिन, दूसरा है थायरॉक्सिन, तीसरा है एमोक्सिसिलिन और चौथा विकल्प है भैया सिप्रोफ्लॉक्सिन। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा केवल और केवल विकल्प डी सिप्रोफ्लॉक्सिन। टाइफाइड के इलाज में किसका? सिप्रोफ्लॉक्सिन नामक प्रतिजैविक एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है। I hope यह क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्न में किस हेलो एल्केन का उपयोग निश्चेतक के रूप में किया जाता है? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है हैलोजन, दूसरा है हैलोफार्म, तीसरा है आयोडोफार्म और चौथा विकल्प है भैया हैलोथेन। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा भैया केवल और केवल विकल्प डी हैलोथेन। किस हेलो एल्केन? हैलोथेन नामक हेलो एल्केन का उपयोग किसके रूप में? निश्चेतक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न है भैया, हैलोजन परमाणु की संख्या के आधार पर वर्गीकरण किया गया है। किनका किनका? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है हेलो एल्केन का, दूसरा है हेलो एरीन का, तीसरा है विकल्प ए व बी दोनों का और चौथा विकल्प है भैया उपरोक्त में किसी का नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा भैया केवल और केवल विकल्प सी, विकल्प ए व बी दोनों। हेलो एल्केन व हेलो एरीन दोनों का वर्गीकरण किसके आधार पर? हैलोजन परमाणु की संख्या के आधार पर किया गया है। अगला प्रश्न है भैया, सैंडमार अभिक्रिया जिसका कि अध्ययन आप सभी ने किया होगा, इस अभिक्रिया में किसका? एमीन से हेलो एरीन का विरचन यानी उत्पादन किसकी उपस्थिति में किया जाता है? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है पोटेशियम परमैंगनेट, दूसरा है सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी एच सी एल, तीसरा विकल्प है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी एच टू एस ओ फोर और चौथा विकल्प है भैया सोडियम नाइट्राइट यानी N A N O two.
इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा केवल और केवल क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, विकल्प D, sodium nitrite N A N O two की उपस्थिति में किसका सैंडमार अभिक्रिया में एमीन से हेलो एरीन का विरचन किया जाता है। आई होप यह प्रश्न आप सभी को समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है, एल्कोहल तथा पोटेशियम आयोडाइड यानी के आई की अभिक्रिया में किसका सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four का उपयोग नहीं करते। क्यों भैया ऐसा नहीं करते? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है सल्फ्यूरिक अम्ल ऑक्सीकारक है, दूसरा है सल्फ्यूरिक अपचायक है यानी सल्फ्यूरिक अम्ल अपचायक है, क्या इसलिए नहीं करते? तीसरा विकल्प है विकल्प ए व बी दोनों, और चौथा विकल्प है भैया उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, विकल्प ए। सल्फ्यूरिक अम्ल क्या है, ऑक्सीकारक है, इसीलिए क्या करते हैं एल्कोहल तथा पोटेशियम आयोडाइड की अभिक्रिया में सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four का उपयोग नहीं करते हैं। अगला प्रश्न है हाइड्रोजन परऑक्साइड, इसके फार्मूले की बात करें तो एच टू ओ टू के संदर्भ में गलत कथन है। क्या भैया? चार विकल्प है इसके लिए। पहला है यह एक ऑक्सीकारक है, दूसरा है प्रकाश में लाइट में इसका अपघटन होता है, तीसरा है इसे धूल से दूर रखना चाहिए, क्या यह गलत कथन है? और चौथा विकल्प है भैया उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा केवल और केवल विकल्प ए, यह एक ऑक्सीकारक है। यह बिल्कुल गलत कथन है किसके संदर्भ में, हाइड्रोजन परऑक्साइड H two O two के संदर्भ में। अगला प्रश्न है भैया हेलो एल्केनो के संदर्भ में गलत कथन है। ऊपर हमने क्या जाना, हाइड्रोजन परऑक्साइड के संदर्भ में गलत कथन जाना। अब हमसे पूछा है हेलो एल्केनो के विषय में क्या है, गलत कथन है। चार विकल्प है इसके लिए। पहला है समावयवी हेलो एल्केन में श्रृंखलन बढ़ने पर क्वथनांक बढ़ जाते हैं क्या। दूसरा है हेलो एल्केन जल में बहुत अल्प विलेय होते हैं। तीसरा है समावयवी डाई हेलोबेंजीन के क्वथनांक लगभग समान होते हैं, क्या यह गलत कथन है। और चौथा विकल्प है उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा केवल और केवल विकल्प ए, समावयवी हेलो एल्केन में श्रृंखलन बढ़ने पर क्वथनांक नहीं बढ़ते, क्या होते हैं, अपितु घटते जाते हैं। बाकी ये जो विकल्प बी है, विकल्प सी है, ये हेलो एल्केनों के संदर्भ में सत्य कथन है।
अगला प्रश्न है भैया, वुर्ट्ज अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में कराई जाती है? इस अभिक्रिया का अध्ययन आप सभी ने किया होगा आई होप। चार विकल्प है इसके लिए। पहला है सोडियम नाइट्राइट, दूसरा है शुष्क ईथर यानी ड्राई ईथर, तीसरा है आयरन सल्फेट यानी F E S O four और चौथा विकल्प है भैया उपर्युक्त में से किसी की नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा केवल और केवल विकल्प बी, शुष्क ईथर, ड्राई ईथर। वुर्ट्ज अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में? ड्राई ईथर, शुष्क ईथर की उपस्थिति में कराई जाती है। अंतिम प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर। इस प्रश्न का सही उत्तर सभी लोग क्लास एंड हो जाने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। प्रश्न क्या है एक बार सुन लीजिए। संयुक्त राज्य में डीडीटी पर प्रतिबंध कब लगाया गया था? आपको बता दें डीडीटी एक क्या है? कीटनाशी है। चार विकल्प है इसके लिए। पहला है 1970, दूसरा है 1971, तीसरा है 1972 और चौथा विकल्प है भैया 1973। आई होप आज का क्लास समझ में आया होगा। यदि क्लास समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर जरूर प्रेस कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही क्लास में। जय हिंद।